हेलो फ्रेंड्स, सीमा स्मार्ट किचन में आप सुमी का स्वागत है, आज हम बनाने जाए स्वीट कॉन पैटीज, देखिए कितने टेस्टी लगते हैं, आईए बनाते हैं एक कप स्वीट कॉम, आधा कप मक्के का आटा, आधा कप चावल का आटा, अगर चावल का आटा नहीं है, तो आप कॉन फ्लॉर भी यूज़ कर सकते हैं एक पिंच हींग, तीन से चार हरे मिर्च, जिसे कि हमने क्रस्ट कर लिया है, वन फोर्ट टेबल स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, वन फोर्ट टेबल स्पून लाल मेच पाउडर, वन फोर्ट टेबल स्पून अध्रप का पेस्ट, वन फोर्ट टेबल स्पून रहे हैं वो समाना कम ज़्यादा अपने हिसाब से रख सकते हैं टेस्ट के हिसाब से भी कर सकते हैं और पैटीस को सेखने के लिए हमने इसे फ्राय नहीं किया है नमक और चाट मसाला स्वाद अनुसार वन फोर्थ कप धनिया यह हरा धनिया है स्वीट कॉण को मिक्सी के पॉट में डाल के पीस लेंगे हम इसे यह हमने इसे पीस के तयार कर लिया है ग्रायंड हो गया है और इसमें अलग से पानि डालने की ज़रत नहीं है अल्डेडी स्वीट कॉर्ण में पानी होता है इसमें मक्की का आटा, चावल का आटा, दोनों डाल दीजे हरा धनिया बारिक कटा हुआ हीन, हरी मेच, जीरा पाउडर, लाल मेच पाउडर अद्रक का पेस्ट, नमक, डाल के अच्छे से मिला लीजे और आमचुर पाउडर आप पहले भी डाल सकते हैं मैं आमचुर पाउडर डालना भूल गई थी, पर हमने इसे बाद में इसमें एड़ किया है अच्छे से मिला लीजे और थोड़ा सा चाट मसाला भी आप अगर पसंद करते हैं तो इसमें आड़ कर सकते हैं अभी हमने आमचुर पाउडर एड़ किया इसमें और फेसे मिला लिया है और इसे आप तुरंद भी पैटीज तैयार कर सकते हैं और दस मिनट के लिए सेट होने के लिए भी रख सकते हैं इतने बड़े-बड़े पैटीज बनाने हैं हमें और हमने इसे दस मिनट के लिए रख दिया था क्योंकि चावल का आटा है तो थोड़ा सा सेट हो जाए, फूल जाता है, अब पैन को गर्म होने रखी, उसमें सिफा में तेल लगाना है, नॉन स्टिक लेंगे तो एकदम कम लगाईए, और अगर आप साधा पैन ले रहे हैं, तो थोड़ा सा तेल जाता लगाना पड़ेगा, और उसमें पैटी, आप जिस भी शैप में बनाना चाहते हैं, उस शेप में बना लीजे, और डालते जाए, गॉल नहीं चीतने आपकिटा से लिए पैन प्रजी पन कर दरा Düक जी भी की दूश ए जल्दी पक जाएंगे, प्लेटो यह इस पर क्योंय हम यह उसbling करें, आपका भास आप no Stop by Let the talk about how और फ्लेम को हमने लो मीडियुम रखा है उससे जाधा नहीं किया है और उपर से भी तेल लगा दीजे और एक चमच में तेल लगाई है और उसको अच्छे से फैला लीजिए और चिखना कर लीजिए अब अब इसे पलट दीजिए एक तरब से थोड़े से क्रिस्पी हो गए है अब हम इसमें और पैटिस गाल सकते हैं जगा है अबुतवे पे तेल लगाई है और पाई बग कर दीजिए pública क चाहे तुआ फिर से ढाक सकते हैं या फिर नदval आ कि एसे दोना तरब से से एक सकते है इसे पकने में बहुत जादा टाइम नहीं लगता है, चार मिनिट में दोने आपसे पक के तयार हो जाते हैं, देखिए पैटी क्रिस्पी होते आए हैं बिल्कुल, आप जाए तो इसे तल भी सकते हैं, पर हेल्थ के लिए सेख के खाईए, सेखा हुआ भी बहुत टेस्टी काइट सफ़ाद सर्व कीजिए, या फिर ऐसे खाईए, ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है, चार्ट मसाला डाली इस पर, और खाईए, और सभी पैटी को इसी तरह से तयार कर लीजे और सर्व करनाय में, दीजे तयार्य है कॉन पैटी इस और धोड़ा से चार्ट मसाला ड रेसिपी को ट्राइ कीजिए, लाइक कमेट और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए मिलते हैं नए रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाँ बाई